हाय फ्रेंड्स, बड़े लोगों की स्किन और हेयर केयर की बात तो हम हमेशा करते हैं। आज हम babies की स्किन और हेयर केयर की बात करेंगे। मेडिकल रिसर्च में ये प्रूव्ड है कि कई बार बच्चों की स्किन की ठीक देखभाल न करने से बड़े होने पर उन्हें कई तरह की स्किन प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। जैसे ही बच्चे का जन्म होता है, सबसे पहले उसे साफ़ करते हैं, क्योंकि उसके शरीर और बालों में एमनियोटिक फ्लूइड, खून और एक सफ़ेद ऑयली परत होती है, जिसे हम वर्निक्स कैसियोसा कहते हैं। कई बार ये बहुत ज़्यादा होती है, इसलिए छः घंटे के अंदर बेबी को सिर्फ वार्म वाटर या हल्के गर्म पानी से नहलाना चाहिए। अदरवाइज़ डब्ल्यू एच ओ की गाइडलाइन के अनुसार 24 घंटे तक बेबी को नहलाने की ज़रूरत नहीं है। एक नरम कपड़े को हल्के गर्म पानी में भिगाकर पूरी बॉडी, फेस और सिर को पोंछना अच्छा है। अब क्या बेबी को रोज़ नहलाना चाहिए? नहीं, बेबी को रोज़ नहलाने की ज़रूरत नहीं है। एक दिन छोड़ के एक दिन वार्म वाटर से नहलाना अच्छा है। और बेबी सोप को सिर्फ प्राइवेट पार्ट्स, बगल, गर्दन और कानों के पीछे लगाना चाहिए। पूरे शरीर पर साबुन नहीं लगाना चाहिए। फेस और बाकी बॉडी को धोने के लिए सिर्फ हल्का गर्म पानी अच्छा है। बेबी के प्राइवेट पार्ट्स, बगल, गर्दन और फेस को रोजाना एक नरम कपड़े को वार्म वाटर में भिगोकर अच्छी तरह से साफ करना चाहिए। बेबी की स्किन बहुत कोमल होती है और बार-बार साबुन लगाने से सूख सकती है। मेडिकल रिसर्च के अनुसार यदि बेबी की स्किन को बार-बार साबुन से साफ किया जाए तो आगे चलकर इन बच्चों को एटोपिक डर्मेटाइटिस, एक्जिमा और स्किन एलर्जीज के चांसेस बढ़ जाते हैं। नहलाने के बाद बेबी के पूरे बॉडी को अच्छी तरह मॉइस्चराइज करना चाहिए। इसके लिए सबसे अच्छा और सूटेबल मॉइस्चराइज़र है वर्जिन कोकोनट ऑयल या जैतून का तेल। बेबी को नहलाने के बाद उसकी पूरी बॉडी पर नारियल का तेल लगाकर मालिश करने से बच्चे को रिलैक्स फील होता है और अच्छी नींद आती है। स्किन हेल्दी रहती है, सूखती नहीं है और एक्जिमा, फंगल इन्फेक्शन से बची रहती है। कोई भी खुशबूदार क्रीम, लोशन या तेल बेबी की स्किन और बालों में नहीं लगाना चाहिए। बेबी को नहलाने के बाद पाउडर भी नहीं लगाना चाहिए। पाउडर ना सिर्फ स्किन को सुखाता है, ये सांस से उसके लंग्स में पहुंचकर नुकसान पहुंचा सकता है। आजकल काफ़ी लोग बेबी के लिए डिस्पोजेबल डायपर्स या नैपकिन्स यूज़ करने लगे हैं। कई बार इनके टाइट होने से, अच्छी क्वालिटी के नहीं होने से या बहुत ज़्यादा देर तक ना बदले जाने के कारण बच्चों को डायपर रैश हो जाता है, स्किन लाल हो जाती है और उसमें जलन होने लगती है। इसके लिए डिस्पोजेबल डायपर को हर छः घंटे में बदलना चाहिए और दिन के टाइम कम से कम समय लगाना चाहिए ताकि स्किन को हवा लगती रहे और रैशेस ना हो। यदि डायपर रैश हो जाए तो उस पर डायपर रैश क्रीम लगाने से या कैलेड्रिल लोशन लगाने से ये ठीक हो जाता है। ये दोनों आपको मेडिकल की दुकान में मिल जाएंगे। बहुत देर तक डायपर्स ना बदलने से कई बार बच्चों को नैपी एरिया में ईस्ट इन्फेक्शन हो जाता है। ईस्ट एक तरह का फंगस है। इसके होने से जो रैश होता है वो गीला सा दिखता है और उस पर सफ़ेद परत जमी रहती है। इसका ट्रीटमेंट एंटी फंगल क्रीम्स जैसे माइकोनाजोल जेल या कीटोकोनाजोल क्रीम से किया जाता है। इसके अलावा babies को एक्जिमा भी हो जाता है, स्किन लाल हो जाती है, सूख जाती है और खुजली करती है। ये अक्सर babies के गालों पर और माथे पर हो जाता है, लेकिन ये बॉडी पर कहीं पे भी हो सकता है। यदि बच्चे को एक्जिमा हो जाए तो स्किन पर साबुन बिल्कुल नहीं लगाना चाहिए। रैशेस के ऊपर दिन में तीन चार बार सीटाफिल मॉइस्चराइजिंग क्रीम या फिर आप एविनो एक्जिमा थेरेपी क्रीम लगा सकते हो। ये क्रीम आपको अमेज़ॉन पर मिल जाएगा। बच्चों को हमेशा सूती और नरम कपड़े पहनाएं। सिंथेटिक कपड़े बच्चों के शरीर में खुजली और रैशेस पैदा कर सकते हैं। यदि बच्चे को खुजली की बीमारी हो जाए जिसमें उंगलियों के बीच में छोटी-छोटी फुंसियां बन जाएं या शरीर पर फोड़े फुंसी निकलने लगें और बुखार आए तो तुरंत हॉस्पिटल ले जाकर इलाज करवाना चाहिए। अब बात करते हैं बालों की। बेबी के बालों को हफ्ते में एक बार या वीक में दो बार बेबी शैम्पू से धोना चाहिए। इसके लिए बेस्ट शैम्पू है मदर केयर का बेबी शैम्पू और mom and world tear free shampoo. कई न्यूबॉर्न babies के सिर पर ड्राई या ऑयली स्किन की एक मोटी सी परत जम जाती है, इसे हम क्रेडल कैप कहते हैं। ये कोई बीमारी नहीं है, ना ही इसके रहने से बेबी को कोई हानि होती है, लेकिन ये दिखने में ख़राब दिखती है। इसके लिए मदर्स इसको बेबी के सिर पर से निकालना चाहती हैं। इसको निकालने के लिए रात को इस पर अच्छी तरह से नारियल का तेल लगा दें ताकि ये नरम हो जाए। फिर दूसरे दिन वार्म वाटर यानी हल्के गर्म पानी से और बेबी शैम्पू से अच्छी तरह धो दें। सिर धोने के बाद एक नरम हेयर ब्रश से धीरे-धीरे बाल बनाएं और जितनी परत आसानी से निकल सकती है उसको निकाल दें। ये आप हफ्ते में दो तीन बार करते रहें जब तक सिर पूरी तरह साफ ना हो जाए। आशा है इस वीडियो से आपको अपनी बेबी की स्किन और बालों की देखभाल करने में मदद मिलेगी। Thank you.